पानी उबलने लगता है चूने और पानी के बीच रासाइनिक अभीक्रिया होती है जिसमें उश्मा निकलती है आज हम कुछ रासाइनिक अभीक्रियाओं की दोरान होने वाले ताप परिवर्तन का अधिन करेंगे तथा ये जानेंगे कि इन में से कौन सी अभिक्रिया उश्मा शोशी है तथा कौन सी उश्मा शेपी रासायनिक अभिक्रियाओं में सदैव उर्जा परिवर्तन होता है कुछ अभिक्रियाओं में उर्जा उश्मा के रूप में अफशोशित होती है ऐसी अभिक्रियाओं को उश्मा शोशी अभिक्रियाओं कहते हैं तथा अन्य अभिक्रियाओं जिन में उश्मा निकलती है उन्हें उश्मा शेपी अभिक्रियाओं कहते हैं आज के प्रयोग में हम दोनों ही प्रकार की रासाइनिक अभिक्रियाओं को करेंगे इसके लिए हमें कुछ समगरी की आफ्शक्ता होगी जो इस प्रकार है चार बीकर 100 milliliter स्वंता, digital thermometer minus 50 degree centigrade से 300 degree centigrade, sodium hydroxide 1 molar, hydrochloric 1 molar, ammonium chloride thos, barium hydroxide thos, spatula, काच की छड़, यहां पर हमने 5 बीकर रखे हुए हैं, पहले बीकर में हमने sodium hydroxide willion बना के रखा हुआ है, जिसका हमने 20 milliliter नाप के रखा हुआ है, बीकर 2 जिसमें हमने hydrochloric amyl बना के रखा हुआ है, 20 milliliter, तीसरे बीकर में हमने बेरियम hydroxide लिया है 15 gram और बीकर 4 में हमने ammonium chloride लिया है 5 gram बीकर 5 में हमने आसू जल लेके रखा हुआ है, जिसकी साहिता से हम थमा मीटर दो कर रखेंगे, आईए अब हम पहला प्रियोक शुरू करते हैं, इसके लिए हमने दो बीकर लिये हुए हैं, पहले बीकर में हमने एनिवेच रखा हुआ है और दूसरे बीकर में हमने करते हैं, यईअ करते हैं, अब हम इनका टापमान करते हैं, सबसे पहले हम थमा मीटर लेते हैं और बीकर 1 जिसमे थिसमें हमने सोडियम ह Eck रखा हुआ है उसका टाप नोट करते हैं, इसका टाप 26.7 डिगरी इसका तप इस प्रकार है 26.5 दिग्री सेलसियस sodium hydroxide की hydrochloric aml के साथ अभिक्रिया कराने के लिए हम hydrochloric aml को sodium hydroxide willion में डालते हैं और तुरंथ thermometer डालकर ताप note करते हैं आईए हम देखते हैं कि sodium hydroxide और hydrochloric aml मिलाने पर initial ताप मान क्या आया है 37.0 ताप दिखा रहा है जिसे हम note कर लेते हैं पाठियांक लेने के बाद हम thermometer वकांच की चड़ को अच्छे सी धोकर रख देते हैं हमने देखा की अनुछ विलियन का ताप 26.7 degree Celsius आया है और hydrochloric aml का ताप 26.5 degree Celsius और अभिक्रिया मिश्रन का ताप 37.0 Celsius पहली अभिक्रिया का रसाइनिक समीकरन अनुछ जमा-HCl प्राप्त होता है सोडियम क्लोराइड और जल जैसा की हमने देखा की सोडियम हाइड्रोकसाइड और hydrochloric aml की अभिक्रिया में ताप बढ़ता है अथार्त इस अभिक्रिया में ऊर्जा उश्मा के रूप में निकलती है α्ते ये अभिक्रिया उश्मा शेपी अभिक्रिया है अभिक्रिया होने के बाद ताप बड़ा है अते हम कह सकते हैं कि यह अभिक्रिया उश्मा शेपी अभिक्रिया है आईए अब हम दूसरी अभिक्रिया करते हैं उसके लिए हम बीकर 3 और बीकर 4 को लेते हैं बीकर 3 जिसमें हमने 15 ग्राम बेरियम हाइडरोकसाइड तॉल के रखा हुआ है और बीकर 4 जिसमें हमने अमोनियम क्लोराइट 5 ग्राम तॉल के रखा हुआ है और बीकर 5 जिसमें हमने जल लेके रखा हुआ है तो हम जल का भी ताप मार नोट करेंगे जल का ताप 26.7 डिग्री सेल्सियस है अब हम दूसरी अभीकरिया शुरू करते हैं इसके लिए हमने बीकर तीन जिसमें हमने बेरियम हाइड्रोकसाइड 15 ग्राम लेके रखा हुआ है और बीकर चार जिसमें हमने अमोनियम क्लोराइड 5 ग्राम लेके रखा हुआ है अब हम कमरे का ताप नोट करते हैं कमरे का ताप 26.3 डिग्री सेल्सियस है अब हम बीकर 3 जिसमें हमने बेरियम हाईड्रोकसाइड लिया है उसका ताप नोट करते हैं 26.8 डिग्री सल्सियस अब हम थमामेटर को साफ करते हैं अब हम अमोनियम क्लोराइड का ताप लेते हैं अमोनियम क्लोराइड का ताप 27.0 डिग्री सल्सियस हा रहा है अब हम थमामेटर को साफ कर लेते हैं अब हम बीकर 3 जिसमें हमने बेरियम हाईड्रोकसाइड लिया है उसे हम बीकर 4 जिसमें हमने अमोनियम क्लोराइड लिया हुआ है उसमें डालते हैं ताप मान लगातार कम होता जा रहा है आप देख सकते हैं कि अमोनियम क्लोराइड और बेरियम हाईड्रोकसाइड के बीच में जो अभिकरिया हुई उसमें ताप लगातार नीचे चला गया है आप देख सकते हैं कि अते हम कह सकते हैं कि अभिक्रिया उश्मा शोशी अभिक्रिया है इस अभिक्रिया का रासाइनिक समिकरन इस प्रकार है बेरियम हाईड्रोकसाइड जमा अमोनियम क्लोराइड से प्राप्त होता है बेरियम क्लोराइड जमा अमोनिया जमा जल इसी प्रकार इस अभिक्रिया में हमने देखा कि अभिक्रिया मिश्रण का ताप घड़ जाता है अथार्थ इस अभिक्रिया में उर्जा उश्मा के रूप में अफ्शोशित होती है अते बेरियम हाइड्रोकसाइड और अमोनियम क्लोराइड के मध्य अभिक्रिया को उश्मा शूशी अभिक्रिया कहेंगे उश्मा का किसी अभिक्रिया में निकलना अथ्वा अफ्सोशन होना विध्यारती बीकर जिसमें अभिक्रिया कराते हैं उसे छूकर भी अनुभव कर सकते हैं इस प्रकार हम विबेनी रासाइनिक अभिक्रियाओं के दौरान उश्मा के निकलने और अफसूशन होने के आधार पर होने क्रमशे उश्मा शेपी या उश्मा शोशी अभिक्रियाओं में वर्गी करत कर सकते हैं साथ बाते हुआं के अभिक्रियाओं में वर्गी करता हैं